अट्ठाईस अक्टूबर अठारह सौ अड़सठ को भगिनी निवेदिता का जन्म आयरलैंड में हुआ था। भगिनी निवेदिता का वास्तविक नाम मार्गरेट एलिजाबेथ नोबेल था। वो स्वामी विवेकानंद के विचारों से अत्यधिक प्रभावित हुईं और अठारह सौ अंठानवे में भारत आईं। स्वामी विवेकानंद ने ही उन्हें निवेदिता नाम दिया, जिसका अर्थ है समर्पित। भारत आने के बाद निवेदिता ने समाज सेवा, विशेष रूप से महिलाओं और बच्चों की शिक्षा के क्षेत्र में असाधारण कार्य किया। उन्होंने कोलकाता में एक लड़कियों के विद्यालय की स्थापना की और भारतीय संस्कृति और परंपराओं के संरक्षण के लिए काम किया। इसके साथ ही उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान भारतीयों की मदद की और राष्ट्रीयता की भावना को प्रोत्साहित किया। भगिनी निवेदिता का जीवन समर्पण, त्याग और भारतीय समाज के प्रति उनकी गहरी निष्ठा का प्रतीक था। उनका योगदान शिक्षा, समाज सुधार और स्वतंत्रता आंदोलन में अमूल्य रहा। वे भारत की सच्ची मित्र और एक प्रेरणा स्रोत बनी रहीं। अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को क्यूबा मिसाइल संकट खत्म हुआ था, जो शीत युद्ध के दौरान अमेरिका और सोवियत संघ के बीच सबसे तनावपूर्ण और खतरनाक घटनाओं में से एक था। इस संकट की शुरुआत तब हुई जब अमेरिका ने क्यूबा में सोवियत संघ द्वारा परमाणु मिसाइलें तैनात करने की जानकारी प्राप्त की। ये घटनाक्रम सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ से शुरू हुआ और पूरी दुनिया को परमाणु युद्ध के कगार पर ले गया। तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी और सोवियत नेता निकिता ख्रुश्चेव के बीच कूटनीतिक संवाद और गहन वार्ताओं के बाद अट्ठाईस अक्टूबर को ख्रुश्चेव ने क्यूबा से मिसाइलें हटाने पर सहमति जताई। इसके बदले में अमेरिका ने क्यूबा पर आक्रमण न करने का आश्वासन दिया और बाद में गुप्त रूप से तुर्की से अपनी मिसाइलें हटाने पर भी सहमति दी। ये संकट दोनों महाशक्तियों के बीच परमाणु संघर्ष को टालने में सफल रहा और इसे शीत युद्ध की एक महत्वपूर्ण घटना माना जाता है, जिसने भविष्य में दोनों देशों के बीच तनाव कम करने की दिशा में नए कूटनीतिक प्रयासों को जन्म दिया। अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार एक को Pakistan के पंजाब प्रांत के बहावलपुर शहर में एक चर्च पर हुए आतंकी हमले में कई ईसाइयों की निर्मम हत्या कर दी गई थी। ये घटना उस समय हुई जब लोग सेंट डोमिनिक चर्च में रविवार की प्रार्थना सभा के लिए इकट्ठे हुए थे। हमलावर हथियारों से लैस होकर चर्च में घुसे और अंधाधुंध गोलीबारी की, जिसमें सोलह ईसाई लोग मारे गए, जिनमें बच्चे और महिलाएं भी शामिल थीं।
ये हमला नौ बटा ग्यारह की घटनाओं के कुछ ही हफ्तों बाद हुआ, जब Pakistan और अफगानिस्तान में हालात बहुत तनावपूर्ण थे। माना जाता है कि इस हमले का उद्देश्य Pakistan में अल्पसंख्यक ईसाई समुदाय को डराना और आतंकित करना था। इस हमले ने न केवल Pakistan के ईसाई समुदाय बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी चिंता और निंदा को जन्म दिया। ये घटना Pakistan में धार्मिक अल्पसंख्यकों पर होने वाले हमलों का एक भयावह उदाहरण है और इसे मानवता के खिलाफ एक गंभीर अपराध के रूप में देखा गया। अट्ठाईस अक्टूबर अठारह सौ छियासी को Statue of Liberty का लोकार्पण न्यूयॉर्क हार्बर में हुआ था। ये मूर्ति फ्रांस द्वारा अमेरिका को स्वतंत्रता की सौवीं वर्षगांठ पर उपहार स्वरूप दी गई थी। Statue of Liberty स्वतंत्रता, लोकतंत्र और न्याय का प्रतीक मानी जाती है। इसे फ्रांसीसी मूर्तिकार फ्रेडरिक ऑगस्टे बार्थोल्डी ने डिजाइन किया था, जबकि इसके धातु के ढांचे का निर्माण प्रसिद्ध इंजीनियर गुस्ताव आइफिल ने किया था, जो पेरिस के आइफिल टावर के लिए भी प्रसिद्ध हैं। इस मूर्ति का पूरा नाम लिबर्टी एनलाइटनिंग the world है, जिसका अर्थ है दुनिया को रोशनी देने वाली स्वतंत्रता। स्टैचू में एक महिला को ताज पहने हुए दिखाया गया है, जो एक हाथ में मशाल और दूसरे में स्वतंत्रता की घोषणा लिए हुए है। ये मूर्ति उन लाखों प्रवासियों के लिए उम्मीद का प्रतीक बनी जो अमेरिका में बेहतर जीवन की तलाश में आए थे। Statue of Liberty आज भी अमेरिकी स्वतंत्रता और समृद्धि का प्रतीक है और एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल के रूप में लाखों पर्यटकों को आकर्षित करती है। अट्ठाईस अक्टूबर उन्नीस सौ चौदह को अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में प्रसिद्ध चिकित्सक और वैक्सीन विकसित करने वाले Jonas Salk का जन्म हुआ था। उन्हें पोलियो के खिलाफ वैक्सीन के विकास के लिए जाना जाता है, जिसने विश्व भर में इस बीमारी के संक्रमण को काफ़ी हद तक कम कर दिया। साल्क ने अपना मेडिकल प्रशिक्षण न्यूयॉर्क विश्वविद्यालय से प्राप्त किया और बाद में उन्होंने शोध और चिकित्सा में कई महत्वपूर्ण योगदान दिए। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने पहली बार एक प्रभावी इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन विकसित की, जो बाद में उन्नीस सौ पचपन में सार्वजनिक रूप से उपलब्ध हुई। इस वैक्सीन की मदद से पोलियो के मामलों में भारी कमी आई, जिससे लाखों लोगों की जानें बचाई गईं। Jonas Salk ने अपने जीवन को चिकित्सा अनुसंधान और सार्वजनिक स्वास्थ्य में सुधार के लिए समर्पित किया। उन्होंने वैक्सीन के पेटेंट को नहीं लिया ताकि इसे अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाया जा सके। उनका योगदान न केवल चिकित्सा क्षेत्र में बल्कि समाज के स्वास्थ्य के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण रहा है। उनका निधन उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ, लेकिन उनकी उपलब्धियां आज भी लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं।
28 october को अंतर्राष्ट्रीय Animation दिवस मनाया जाता है। ये दिवस Animation के क्षेत्र में योगदान देने वाले कलाकारों, निर्माताओं और उद्योग के सभी सदस्यों को मान्यता देने के लिए समर्पित है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य Animation की कला और इसके महत्व को समझना है, साथ ही इस क्षेत्र में हो रहे नए इन्वेंशन और प्रगति को भी उजागर करना है। अंतर्राष्ट्रीय Animation दिवस की शुरुआत दो हज़ार दो में की गई थी और तब से ये हर वर्ष मनाया जाता है। Animation न केवल फिल्म उद्योग में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, बल्कि ये शिक्षा, विज्ञापन, गेमिंग और अन्य कई क्षेत्रों में भी उपयोग किया जाता है। इस दिन विभिन्न कार्यक्रम, कार्यशालाएं और स्क्रीनिंग आयोजित की जाती हैं, जहां लोग Animation की प्रक्रिया और इसके पीछे की कला के बारे में सीखते हैं। ये दिवस Animation के प्रति जागरूकता बढ़ाने और इस क्षेत्र में काम कर रहे कलाकारों को प्रोत्साहित करने का एक अवसर है।
रितम मीडिया की नई ऐप आ गई है। जी हां, देश की उभरती हुई बहुभाषी मल्टीमीडिया रितम ऐप का नया वर्जन लॉन्च कर दिया है। इस नए अपडेट के साथ मिलेंगे आपको ढेर सारे मजेदार फीचर्स। जैसे ही आप ऐप खोलेंगे, आपको सबसे ताजी खबरों का सेक्शन लेटेस्ट News मिलेगा। इसमें आप देश दुनिया की हर खबर पी I H और देख सकते हैं। साथ ही this day in history में जानिए इतिहास की खास बातें। रितम मीडिया ने खास आपके लिए टीवी और वेब सीरीज सेक्शंस जोड़े हैं। अब देखिए अलग अलग News चैनल्स और मजेदार कहानियां। और हां, सिटीजन जर्नलिज्म को बढ़ावा देने के लिए वीडियो सेक्शन भी है। यहां आप अपने इलाके की बातें सब तक पहुंचा सकते हैं। खासकर महिलाओं और युवाओं के लिए भी अलग अलग टैब्स हैं, जो उनकी पसंद और जरूरतों को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं। तो अब इंतजार कैसा? फटाफट गूगल प्ले स्टोर या आई ओ एस पर जाइए और रितम ऐप डाउनलोड कीजिए। सबसे पहले पाइए अपडेटेड News.